वो क्या करना चाहती है हिमाचल प्रदेश के लिए, खास करके मंडी क्षेत्र के लिए। एज बॉलीवुड अभिनेत्री उनके पास धन की कमी भी नहीं थी और वो कम से कम अच्छा धन भी ना देती पर कम से कम विजिट तो करती। त्राही त्राही मच गई लोगों के बीच में। तो उस वक्त उनका आना, अगर वो कहती है मैं हिमाचल की बेटी हूँ, मंडी की बेटी हूँ, तो उनको आना चाहिए था। वो एक महिला है, महिला का आदर करना हमारा भी कर्तव्य है और एक महिला होने के नाते मैं लोगों से भी अपील करूंगी कि इस तरीके की टिक्का टिप्पणी करना अशोभनीय है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम उनका स्वागत करते हैं कि वो भी हिमाचल की बेटी है, हिमाचल के लिए काम करना चाहती है, इसलिए उस फील्ड में आई हैं और अपना उन्होंने सक्रिय तौर से काम करना भी शुरू कर दिया है। हम भी अब शीघ्र ही चुनाव के मैदान में उतरेंगे और हम कभी भी, कांग्रेस पार्टी कभी भी किसी मुद्दे की तलाश नहीं करती। हमें फोकस करना है हमारे विकास पर कि हमने क्या काम किया है, हमारी क्या कंट्रीब्यूशन रही है, हमारे जो ये पिछले पाँच साल बीते उसमें हमने अपने लोगों के लिए क्या-क्या किया, किन इश्यूज को हमने केंद्र सरकार से उठाया, कैसे मदद ली और कैसे हमने आ, उन विकास के कामों को आगे बढ़ाया। तो ऐसा लगता है मुझे कि इस बार भी हम इन विकास के कामों को ही लेकर जनता के बीच में जाएंगे। और लोग कई बार पूछते भी हैं कि आपकी, आपने कितनी सांसद निधि बांटी। मैं बड़े गर्व के साथ कह सकती हूँ कि मैंने सत्रह के सत्रह हलकों में बराबर बराबर धनराशि बांटी है। जो जिसका आ, मांग रही उसको मैंने पूरा करने का प्रयास किया है। और इसी तरह से इस इलेक्शन में भी हम इन्हीं मुद्दों को लेकर लोगों के बीच में जाएंगे। आप जानते हैं कई मुद्दे, चाहे हमारे पिछले बार हिमाचल प्रदेश में बाढ़ आई, बहुत नुकसान हुआ, कई नेशनल हाईवे बह गए, उन मुद्दों को लेकर भी हम केंद्र सरकार के पास गए। हमने गडकरी जी से बात की और गडकरी जी ने उस पर तुरंत एक्शन लिया और हमारी सड़कों को रिस्टोर करने के लिए जो उन्होंने कदम उठाए उसके लिए हम उनका आभार भी व्यक्त करते हैं।
हम ये जानना चाहेंगे, जैसे Kangana is new to this field, जैसा आपने कहा आप उनका स्वागत करते हैं, जो मुद्दे रहने वाले हैं इन चुनाव में, और ये ऑलमोस्ट तय दिख रहा है कि आप ही कांग्रेस की उम्मीदवार होंगी, तो उन मुद्दों को किस तरह से लेंगे? चाहे वो जैसा आपने कहा आपका जो कंट्रीब्यूशन रहा है पाँच साल में, क्या उसको भी कंपैरिजन होगा?
बिल्कुल, क्योंकि जो हमारे को एज एमपी फंड मिलता है वो हमने लोगों के बीच में जाकर लोगों की डिमांड के मुताबिक उसको बांटना है। जहाँ जहाँ भी मैं गई, जहाँ जहाँ लोगों ने इश्यूज रेज किए, कहा कि आपके फंड की ज़रूरत है, वहाँ मैंने कंट्रीब्यूट किया है।
और वो जनता भी जानती है, मुझे बोलने की आवश्यकता नहीं है कि मैंने क्या किया क्या नहीं। लोग जानते हैं इस बात को अच्छी तरह से कि आपने दौरे किए, आपने हर क्षेत्र को विजिट किया, आपने जितना भी संभव हो हमने जो जो मांग रखी है आपने पूरी की।
जैसा आपने कहा कि कांग्रेस मुद्दों की तलाश नहीं करती है, व्यक्तिगत टिप्पणियां ना हो, खासकर kangana ranaut के संदर्भ में, इसको किस तरह से इंश्योर करेंगी और क्या मुद्दों पे फोकस करेंगे?
देखिए, वो एक महिला है, महिला का आदर करना हमारा भी कर्तव्य है और एक महिला होने के नाते मैं लोगों से भी अपील करूंगी कि इस तरीके की टिक्का टिप्पणी करना अशोभनीय है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोगों को मुद्दों पर लड़ाई लड़नी है। वो क्या करना चाहती है हिमाचल प्रदेश के लिए, खास करके मंडी क्षेत्र के लिए, वो उन मुद्दों को लोगों के सामने रखें और क्या हमने किया है और क्या हम आगे को करने जा रहे हैं वो हम उन मुद्दों को सामने रखेंगे। तो ये मुद्दों को लेकर ही हमें जनता के बीच में जाना है, ना कि कोई किसी के प्रति भी कोई टिक्का टिप्पणी करे, चाहे वो मीडिया के तहत, चाहे वो ऐसे भी मीटिंग्स में, वो अच्छी बात नहीं है। तो इसलिए मैं इसका इसकी आलोचना भी करती हूँ कि जिस तरीके से पीछे इसकी शुरुआत हुई और तरह तरह की बातें कही गई, वो नहीं होना चाहिए। इसका आ, मुझे लोगों से भी अपील करनी है कि बजाय इसके आप ठीक बात बोलें, सही बात बोलें जो लोगों को भी अपील करती है।
उनका क्या कंट्रीब्यूशन है, इसको भी जांचा परखा जाएगा चुनाव के मैदान में?
बिल्कुल बिल्कुल, आज का वोटर बहुत सतर्क है, बहुत सतर्क है। वो जानता है कि हमारे को आ, किन मुद्दों पे बात करनी है और वो भी पूछेंगे आपकी क्या कंट्रीब्यूशन रही। सबसे बाढ़ तो मैं ये बात बोलना चाहती हूँ कि पिछली बार जो बाढ़ आई, इतना नुकसान हिमाचल प्रदेश में हुआ, वो एज बॉलीवुड अभिनेत्री उनके पास धन की कमी भी नहीं थी और वो कम से कम अच्छा धन भी ना देती पर कम से कम विजिट तो करती, उन परिवारों से तो मिली मिलती जो दुख के टाइम सड़कों पे थे, उनके घर चले गए, उनका सब कुछ चला गया और लोग त्राही त्राही मच गई लोगों के बीच में। तो उस वक्त उनका आना, अगर वो कहती है मैं हिमाचल की बेटी हूँ, मंडी की बेटी हूँ, तो उनको आना चाहिए था। वो क्यों उस वक्त उनका इस क्षेत्र में दौरा नहीं रहा?
आखिर में चारों लोकसभा में किस तरह की तैयारियां हैं और बाई इलेक्शन में क्या उम्मीद है, कितनी सीटें कांग्रेस की?
देखिए, हमारे बाई इलेक्शन के भी अब शीघ्र अनाउंसमेंट होगी, कौन किसको टिकट दिया जाएगा, किसको फील्ड में उतारा जाएगा और उसी तरह से हमारे चा, चार लोकसभा के चुनाव है, इसके लिए भी जल्दी निर्णय होने वाला है कि किसको टिकट दिया जाएगा और उनको मजबूत करने के लिए पार्टी काम करेगी, फील्ड में जाएंगे, काम करेंगे और उनको जिता के लाएंगे, चाहे वो बाई इलेक्शन है चाहे लोकसभा चुनाव है।